आहिएू दूत्ति-प्री टीफिन में के फ्रूटस नहीं है चाहिए प्रूट्स लारक हैं अपल नम्कीना। जाहिए कि और क्योंकि आज वैसे हाव इन लोगों के खुशी का ठीकाना नहीं है क्योंकि विवान का दू रात को आ गया था मैसेज कि उद्राफंड गवर्मेंट की तरफ से छुटी लेकिन इनका नहीं था इनका वी आया और ये न खुश हो गया वो देख बुड़े खुश हो गया अधिव गाइज गुट बॉर्निंग एंड विल्कव बैक तो माई यूटूब चैनल और अभी बज रहे हैं सुवे के साथ तो अभी छत पे आगे में और विवान क्यों आये विव चत पे तो खेलने के लिए आया है वैसे भी आज छुटी हो गई उत्राखंट गॉर्मेंट ने कर दिया है क्या है तो रात को सोचना पड़ता है कि सुबह उट नाइटी फिन में क्या बना रहा है सुबह पांच बज़े जैसे तैसे उठो इतनी मेहनत करो और बच्चे को तयार करके उसको ली जाओ वें तक की स्कूल जाना है और तब आपको वैसेज में पता चले किया रहे आस तो छुटी है उत्राखंट गॉर्मेंट ने छुटी रखी है बारिस की वज़े से तो कितना बड़ा प्रेंक हो जाता है ना पूरे रात भर मतलब य जहांसिते हैं जा इस चल जाता है तो सबकुष और तो एक पैक कर देते हैं पास्ता भर दिया तो हमारे मैंने का राशन है दालों चिन्नी सबकुश और से चिन्णी फ़ीच और चिन्नी तो अल्रेडी ला दिया था दो ये हैं तो कभी हमारा तीन केजी कभी चार केजी लग जाता है तो हम लोग तीन केजी चल जाता हमारा इनको लगा कि छुटी है हमारी तो हाज हम खुब इंज्ड़ाई करेंगे लेकिन इसकूल से गया अच्छा तकड़ा होंबक आ गया तो कल रही है बिल्कुल इतनी दुफानी हवा चल दिन और मौसम देखो जड़ा बिल्कुल काले बादल से के बरसने हो अला थंदी थंदी हवा है तो हम चलें अभी बट्टे में पता बूतों मसी और यह पास्टे तो आस सुबह सुबह बनिया एक टीफिन अब बन गेए इंडिन की टीफिन और यह मैं जो आसे लाएजनेस में अब व्रोस देने लग गई हूं यह बन रखी है लेकर यह बीबो के लिए इसपेशल तीखे आलो बन रहे हो उसकी टीमांड है अब तो उटके खा रहा है चोको जडूद उसकी डिमांड है कि इसको तीखे आलू खाना है, मतलब देखें, मतलब इसफाइसी वाले आलू खाना है, अगो ली जाना उसको आज टीफिन में, तो उसके लिए अलग से स्पेशल तो वो ये थोड़ा सा ऐसी फ्राई कर रहे हो, और अपने लिए तो सबजी बन गई, तो मैं रहे हो, चलो कहरा म अपने काम निप्टाते हैं फड़ा पड़ से जो है, और आप लोगों को मिलते हैं सीधे बाद में जब पूरा काम निपड़ जाएगा, अज पी रहा है निम्बु जू, आज पी रहा है निम्बु जू, उस पे तो रहा है, अज पी जीरा दाना, आज पे नमक भी दाना है अच्छा, अच्छा, वहार तो इतनी तेज बारिश लग गई और माही के स्कूल से भी एक मैसेज आया अभी, अब बारिश में ही भाई को भीजा कि कल इनका ट्राइकलर के कुछ डिस्ट बना के भेजनी है, तो समझ में नहीं आरा कि क्या बनाए तो अपी फूड कलर लेने बेज रखा है, तो घर में ही कुछ बनाएंगे, कुछ सामान से, और तो देखते हैं अभी क्या लेकर आते हैं, और क्या बनेगा अच्छे, तो तू भी लेके जाना, नहीं चलेगे तो तेरा मैसी बना के देदेंगे, तो विबू कर रहा था, हूंबक, पढ़ाई, और माही और माही के मामा चलेगे, दुकान, यह न, माही के स्कूल में, तेरे मामा है, तो माही के स्कुल में जो बनता है, इसको भी लेकर जाना ए, तो तेरे औरे को भी Engे बिटा, तो हम सोच रहे हैं कि, मैं नारेल को कद्दू कस कर सकर चे उसकी बर्फी बनाओं, तो तीन कल में तो बनाते हैं इसका देखतें किया बनाते तो आप लोगों को दिखाएंगे तो यह थोड़ा सा हल्का ब्रॉन वही अभी भाइट है तो नार्यल को बूले हल्का दूद डाल के अच्छा सा स्वाधा है चीनी डाल दे इसमें और अब इसको ठंडा करने डालते तो यह तो बनाएंगे इसके और यातल लट्ट बनेंगे मामा को याद दिला देता जब आप आँगे अगरी बास से याद जरूँगे जब स्कूल होगा बन गे हमारे वाइड बन गे अब गरीण बनाने हो लें बना ले हमने ट्री कलर और अब बचा तो इसका तो हम अपने लिए बनाएंगे खाने लिए लिए उसकूल के लिए बनाएंगे तो अब इसको रख देते हैं फ्रीज में और फिर कल सुबह तक यह बहुत अच्छे बन जाएंगे अब बन गई खाना विखा लें हमने और अब जा रहे हम सोने और माली करें अपना बैक सुबह के लिए तो और ताइन तो आज ज्यादा हो गें तेक रहीं साड़े दस बजे तक सो जाते मतलब दस बजे तक हमारी लाइट बंद हो जाती हम सो जाते हैं तो लेट हो गया इसी बजे से जो बनाया था तो होता नहीं कि खाने के बाद फिर एक्स्ट्रा कुछ बनाना तो टाइम लगता ही है आज बस आज के लिए इतना ही है I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कमेंट शेर और सब्सक्राइब जरू कि भीडियो पसंद आई समय दसक्त llamही है ड़ सिर मॉक बंचान वीडियो है गर सिर आई है आई हो गो येको जलразуि ह触ाआ है आई हो